जय हिंद दोस्तों। दोस्तों जय आर्ट क्लासेज में आप सभी मित्रों का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए बंगाल शैली से संबंधित कलाकार मुकुल चंद्र डे के बारे में बताऊंगा, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट कलाकार हैं, बंगाल शैली से संबंधित हैं और इनसे संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो अभी जो भी कला से संबंधित एग्जाम होने वाले हैं, जैसे UP TGT, PGT, KVS, NVS, DSSSB, NET, JRF, कला से संबंधित सभी एग्जामों के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। मुकुल चंद्र डे, तो मुकुल चंद्र जो डे है इनका जो समय है अठारह सौ पंचानवे से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट कलाकार हैं बंगाल शैली से संबंधित। और भारत में इन्हें जो है प्रिंट मेकिंग और एक्वाटिंट के लिए ये जाने जाते हैं। एचिंग एक्वाटिंट बहुत ही इम्पोर्टेंट ये ग्राफिक कलाकार रहे हैं। ये इनका एक फोटो है, आप देख लीजिए, मुकुल चंद्र डे। मुकुल चंद्र डे इनका जो समय अठारह सौ पंचानवे से लेकर उन्नीस सौ नवासी ईस्वी के बीच। मुकुल चंद्र डे का जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म जो है अठारह सौ पंचानवे में पश्चिम बंगाल में हुआ था। मुकुल चंद कैसे कलाकार के रूप में प्रसिद्ध हैं? तो हमने आपको बताया कि ये ग्राफिक प्रिंट मेकर थे, ये एक ग्राफिक कलाकार के रूप में जाने जाते हैं। मुकुल चंद्र डे के पिता और माता का क्या नाम था? तो पिता का जो नाम था कुलाचंद्र डे व माता का क्या नाम था? पूर्णासी देवी। कलाकार मनीषी डे का संबंध मुकुल चंद्र डे से क्या था? तो जो मुकुल चंद्र डे हैं इनके भाई थे मनीषी डे या मनीष डे, तो ये उनके भाई थे। मुकुल चंद्र डे की बहनों का क्या नाम था जो शिल्पकार भी थी? तो रानी चंद्रा और अन्नपूर्णा चंद्रा इनकी बहन थी। मुकुल चंद्र डे को राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली का फेलो सदस्य कब चुना गया था? तो वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में इन्हें चुना गया था। मुकुल चंद्र डे छापा कला की किस विधा के लिए जाने जाते हैं? तो ये एचिंग अमलांकन के लिए जाने जाते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
ये एचिंग अमलांकन के लिए जाने जाते हैं। ऐसा पहला भारतीय कलाकार कौन था जो कला अध्ययन के उद्देश्य से सर्वप्रथम विदेश गया था? तो मुकुल चंद्र डे पहले ऐसा, ऐसे कलाकार थे जो कला अध्ययन के लिए विदेश गए थे। और महिला कलाकारों में अमृता शेरगिल। वर्ष 1920 में Mukul Chandra Dey dry point etching छापा कला विधा की शिक्षा लेने कहाँ गए थे? तो Slade School of Fine Arts London गए थे ये। भारत में ड्राई पॉइंट एचिंग विधा को स्थापित करने का श्रेय किस कलाकार को जाता है? तो मुकुल चंद्र डे को। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मुकुल चंद्र डे ही ने भारत में ड्राई पॉइंट एचिंग विधा की स्थापना की। कलाकार मुकुल चंद्र डे की पत्नी का क्या नाम था? तो बीना राय इनकी पत्नी का नाम था। मुकुल चंद्र डे की बहन रानी चंद्रा किस कलाकार की शिष्या रही हैं? तो अवनींद्र नाथ टैगोर की ये शिष्या रही हैं। मुकुल चंद्र डे ने शांति निकेतन में रहकर किस कला गुरु से शिक्षा प्राप्त की? तो रविंद्रनाथ टैगोर से इन्होंने शिक्षा प्राप्त की। शांति निकेतन में आपने कब से कब तक रहकर शिक्षा प्राप्त की थी? तो मुकुल चंद्र डे ने कब से कब तक रहकर शिक्षा शांति निकेतन में प्राप्त की? तो वर्ष 1906 से लेकर 1912 ईस्वी के बीच। Slade School of Fine Arts London में आपने किससे ड्राई पॉइंट विधा का प्रशिक्षण प्राप्त किया? तो कलाकार हेनरी टोंक्स जो थे उनसे इन्होंने ड्राई पॉइंट सीखा था। वर्ष 1916 में मुकुल चंद्र डे के किसके साथ टोक्यो जापान गए थे? तो ये रविन्द्रनाथ टैगोर के साथ 1916 में जापान गए थे। ऐसा पहला भारतीय कलाकार जो एचिंग विधा के समूह कलाकारों की शिकागो सोसाइटी में सदस्य बना था तो मुकुल चंद्र डे थे। मुकुल चंद्र डे ने भारत की किन गुफाओं का भ्रमण किया था? अजंता बाघ गुफाओं का इन्होंने भ्रमण किया था। Government College of Arts and Craft Kolkata में मुकुल चंद्र डे प्राचार्य पद पर कब नियुक्त हुए? तो ये 1928 में नियुक्त हुए थे। कोलकाता आर्ट्स कॉलेज में मुकुल चंद्र डे ने प्राचार्य पद पर रहकर कब से कब तक अपनी सेवाएं दी है? 1928 से उन्नीस ईस्वी के बीच। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। मुकुल डे की प्रारंभिक कला शिक्षा कहाँ हुई थी? तो शांति निकेतन में। सबसे पहले भारतीय छापाकार जिन्होंने विदेश जाकर छापा कला सीखी थी तो ये मुकुल चंद्र डे हैं। बाघ गुफा की सर्वप्रथम प्रतिलिपियां किसने चित्रित की थी? तो मुकुल चंद्र डे। ये काफी इंपॉर्टेंट है। Mukul Dey India House London में भित्ति चित्रण के लिए सलाहकार समिति के सदस्य कब चुने गए थे? तो 1927 से 1928 के बीच में। मुकुल चंद्र डे ने ड्राई पॉइंट एचिंग विधा का प्रशिक्षण कहाँ से पूरा किया? तो अमेरिका से।
वर्ष 1916 से 1917 में मुकुल चंद्र डे ने अमेरिका जाकर किसके सानिध्य में रहकर एचिंग विधा का प्रशिक्षण लिया था? तो जेम्स ब्लाइडिंग जो है, इनसे इन्होंने एचिंग सीखा था। मुकुल चंद्र डे को किस विश्वविद्यालय ने वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में डायरेक्ट, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे जो है मुकुल चंद्र डे को किस विश्वविद्यालय ने वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में डॉक्टरेट की मानक उपाधि से सम्मानित किया था? डॉक्टरेट की उपाधि, डायरेक्ट नहीं है, सॉरी यहाँ पे गलत हो गया था, डॉक्टरेट है ये, उपाधि से सम्मानित किया था। तो रविंद्र भारती विश्वविद्यालय ने उन्नीस सौ सत्तासी में डॉक्टरेट की उपाधि से इन्हें सम्मानित किया। किस भारतीय प्रिंट मेकर को विस्तृत शुष्क बिंदु विधा ड्राई पॉइंट एचिंग के लिए जाना जाता है? तो मुकुल चंद्र डे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मुकुल चंद्र डे को पश्चिम बंगाल सरकार ने अवनींद्रनाथ पुरस्कार से कब सम्मानित किया था? तो वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में। ऐसा पहला भारतीय कलाकार जो प्रिंट मेकिंग विधा का अध्ययन करने के लिए विदेश गया था, तो कौन थे? मुकुल चंद्र डे। कौन सा कलाकार शिकागो सोसाइटी ऑफ एचिंग का सदस्य चुना गया? तो मुकुल चंद्र डे चुने गए थे। मुकुल चंद्र डे ने बाघ गुफा की प्रतिलिपियां कब बनाई थी? तो उन्नीस सौ बीस में। अमलांकन विधा पर आधारित माई फर्स्ट एचिंग पुस्तक किसने लिखी? मुकुल चंद्र डे ने। माई फर्स्ट एचिंग नामक पुस्तक किसने लिखी है? मुकुल चंद्र डे। मुकुल चंद्र डे आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली के क्यूरेटर कब बने थे? तो वर्ष उन्नीस सौ छप्पन में। मुकुल चंद्र डे ने विदेश में कला अध्ययन के दौरान कहाँ अपना स्टूडियो खोला था? तो लंदन में। मुकुल चंद्र डे का देहांत कब व कहाँ हुआ था? तो उन्नीस सौ नवासी में शांति निकेतन में इनकी मृत्यु हो गई। इनके कुछ प्रमुख चित्र हैं। तर्पण, कागज पर वास एवं टेम्परा विधि से बनाया गया राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में यह सुरक्षित है। इनके प्रमुख छापा चित्र कौन कौन से हैं? मछली वाली लड़की, फिशर गर्ल जिसे बोलते हैं, एचिंग ऑन पेपर पर है ये, एचिंग है और पेपर पर। संथाल बाला, ये कागज पर एचिंग व एक्वाटिंट माध्यम में है, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। संथाल महिला जिसे संथाल वुमेन कहा जाता है, एचिंग ऑन पेपर पर है ये। रविंद्रनाथ टैगोर का व्यक्ति चित्र, ये एचिंग ऑन पेपर पर है। पुरी के रास्ते, तो ये एचिंग ऑन पेपर पर बना है। संगीतज्ञ एचिंग ऑन पेपर पर है। अजंता की राह एचिंग ऑन पेपर पर है ये। चांदनी रात में गंगा दर्शन, ये एचिंग ऑन पेपर पर है। पवित्र वृक्ष एचिंग ऑन पेपर पर बनाया गया है। शकुंतला एचिंग ऑन पेपर पर है ये। नृत्य करती बालिकाएं एचिंग ऑन पेपर पर ये बना है।
Portrait of a lady at Mrs Mudie's house, ये एचिंग में है, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। साबरमती आश्रम में महात्मा गांधी मिट्टी में स्नान करते हुए, ये कागज पर प्रिंट है, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में सुरक्षित है। शकुंतला की विदाई, ये एचिंग ऑन पेपर पर है और 1917 में ये बनाया गया। कुछ और महत्वपूर्ण तथ्य हैं उसे हम जान लेते हैं। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय, जिसे N G M A short form में बोला जाता है, एन से नेशनल, जी से गैलरी, एम से मॉडर्न, ए से art, national gallery of modern art की स्थापना कब हुई थी? 29 मार्च उन्नीस सौ चौवन को। कहाँ हुई थी? दिल्ली में। तो याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय के पहले अध्यक्ष क्यूरेटर कौन थे? डॉक्टर हरमन गोत्ज जो है ये थे। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय नई दिल्ली का संचालन भारत सरकार की देखरेख में होता है। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय कहाँ है? नई दिल्ली में है और इसका संचालन भारत सरकार के द्वारा किया जाता है। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय के पहले भारतीय क्यूरेटर कौन थे? मुकुल चंद्र डे बने थे। मुकुल चंद्र डे राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय के अध्यक्ष वर्ष 1956 में नियुक्त किए गए थे। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय ने अपनी एक शाखा वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में कहाँ खोली थी? मुंबई में। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे। तो दोस्तों मुकुल चंद्र डे से संबंधित कुछ अब आपको चित्र में दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देखिए, ये एचिंग और एक्वाटिंट तकनीक के लिए जाने जाते हैं। ये इनके कुछ छापा चित्र हैं, आप देख लीजिए। बहुत ही सुंदर तरीके से इन्होंने बनाए हैं और ये भारत में एचिंग को प्रारंभ करने के लिए जाने जाते हैं। ये रविन्द्रनाथ टैगोर का इन्होंने पोर्ट्रेट बनाया है। Painting of Ravindra painting of Rabindranath Tagore by Mukul Chandra Dey. ये कुछ पेंटिंग है इनकी, आप देख लीजिए। यहाँ पर एक और चित्र है, मुकुल चंद्र डे का है ये संथाल बाला। ये कागज पर एचिंग है, एचिंग व एक्वाटिंट माध्यम में बना है। संथाल बाला बहुत ही फेमस है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी मुकुल चंद्र डे से संबंधित जो हमने आपको बताया है। तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है। दोस्तों इसी प्रकार से विजुअल आर्ट से संबंधित इंपॉर्टेंट वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों।